दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर Lokesh Bali है और Unacademy परिवार में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों Unacademy पर आज ये मेरा पहला वीडियो है और Unacademy से जुड़ते हुए मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी हो रही है और उसकी चमक आप मेरे चेहरे पर इस समय देख रहे होंगे। दोस्तों इस कार्य की शुरुआत मैं अपने परिचय के साथ करना चाहूँगा, अपने आप को इंट्रोड्यूस करना चाहूँगा आप सभी के सामने। जैसा कि आप लोगों को मेरे नाम का तो पता लग गया कि मेरा नाम डॉक्टर Lokesh Bali है। इस समय वर्तमान में Unacademy पर एक प्लस एजुकेटर के रूप में कार्यरत हूँ। साथ ही मैं एक मोटिवेशनल स्पीकर हूँ। छात्रों के लिए मोटिवेशनल सेमिनार आयोजन करवाता हूँ, उनके जीवन में नई दशा और नई दिशा देने का प्रयास करता हूँ, उनको गाइड करता हूँ कि उनको अपनी लाइफ में क्या चीज़ें चुननी चाहिए और किस तरीके से फोकस करते हुए अपने टारगेट को अचीव करना है। दोस्तों इसके अलावा मुझे लिखने और पढ़ने की रुचि है। मेरे काफ़ी सारे आर्टिकल्स नेशनल और इंटरनेशनल जर्नल्स में पब्लिक हो चुके हैं। दोस्तों मुझे बताते हुए बहुत ही ज़्यादा खुशी हो रही है कि मैं आपको Unacademy के मंच से हिंदी साहित्य में UGC NET के लिए हिंदी साहित्य में आपको गाइड करूंगा। साथ ही आपको मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से, जिस तरह से मैंने अपनी पीजी करते हुए फर्स्ट अटेम्प्ट में जेआरएफ किस तरह से क्वालिफाई कर लिया, और इसके साथ साथ ये मेरी पीएचडी की थीसिस आप इस समय देख रहे होंगे कि मैंने इतनी कम एज में ऐसी कौन सी प्लानिंग, ऐसी कौन सी रणनीति रही कि मैंने इतनी कम एज में पीएचडी डिग्री कंप्लीट कर ली है, टीचर हूं और UGC NET की एग्जाम को कई बार किस तरह से क्वालिफाइड करना, क्योंकि दौड़ता इंसान हर कोई है, लेकिन अच्छी तरीके से और तेज कौन दौड़ता है, और हमेशा जो तेज दौड़ता है और जो जीतता है उसी को ही माना जाता है कि वो ही धावक है। पीछे गधे दौड़ते हैं, हमेशा घोड़ों की गिनती होती। तो दोस्तों अगर आपको घोड़ा बनना है तो आ जाइए मेरे साथ इस कारवे में। मैं आपको दशा और दिशा दोनों देने का प्रयास करूंगा। मैं आप सभी को Unacademy के इस मंच के माध्यम से ना केवल शिक्षा दूंगा, उसके अलावा भी दीक्षा देने का प्रयास करूंगा, एक सटीक गाइडेंस देने का प्रयास करूंगा कि किस तरीके से आप सपट सपाट और सही दिशा में जा सकते हो और सफलता प्राप्त कर सकते हो। दोस्तों UGC NET की एग्जाम तो बहुत ही छोटी एग्जाम है, आप सभी को बहुत ही बड़े-बड़े कारनामे अभी करना बाकी है जीवन में, तो ये एग्जाम इतनी बड़ी नहीं है, इसको आप आसानी से पास कर लोगे। दोस्तों ये Unacademy नहीं, ये गुरुकुल है। Unacademy को आप गुरुकुल के रूप में लीजिए। यहाँ पर इतने सारे महागुरुओं का संगम है, यहाँ पर आपको हर एक चीज का सॉल्यूशन आपको Unacademy मिल जाएगा। दोस्तों ये Unacademy एक विश्वास का हाथ है। अगर आपने Unacademy के हाथ में अपना हाथ दिया, अपने जीवन की बागडोर दी, अपने जीवन को दशा और दिशा देने की अगर बागडोर दी दोस्तों, तो आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। ये मेरा विश्वास है। मैं हमेशा आपको गाइड करता रहूंगा कि UGC NET को किस तरह से पास किया जा सकता है।
UGC NET actually है क्या, जेआरएफ क्या है, UGC NET और जेआरएफ में क्या अंतर है, कितनी आपको फेलोशिप मिलेगी, जब जैसे आप मेरी तरह पीएचडी कंप्लीट कर लोगे उस समय आपको कितनी फेलोशिप मिलेगी, यार पीएचडी कैसे की जाती है। मतलब हम केवल आपको नेट पर टारगेट नहीं करेंगे, हम आपको आगे तक भी गाइड करेंगे। इसीलिए ये विश्वास का हाथ है, ये अनअकैडमी का हाथ है। दोस्तों लगातार जुड़े रहिए कारवे में आप हमारे साथ। मैं आपको यहाँ पर हिंदी साहित्य के अलावा जो मेरा निजी अनुभव है यूनिवर्सिटी कैंपस में बिताई हुई लाइफ का पीएचडी के टाइम पर, या फिर बहुत ही कम समय में इस एग्जाम को कई बार उत्तीर्ण करने का जो एक्सपीरियंस है, उन सभी एक्सपीरियंस को एक नए अंदाज में, नए और वैज्ञानिक ढंग से अप्लाई करते हुए आप सभी के सामने साझा करूंगा, ताकि आप लोगों की सफलता सुनिश्चित हो सके। दोस्तों मैं आपको आगे आने वाले वीडियोज में इस तरह से बताऊंगा कि ऐसा कौन सा टाइम आता है जब आप UGC NET को बहुत ही आसानी के साथ पास कर सकते हो, ऐसा कौन सी सिचुएशन है जिसमें आपको UGC NET को पास करना आसान हो जाता है, और ऐसी कौन सी सिचुएशन जब लाइफ में आ जाती है ये एग्जाम आपसे धीरे धीरे दूर होने लगती है। दोस्तों देश को आज़ाद हुए बहुत समय हो गया, उस समय की जो फैकल्टीज हैं आज रिटायरमेंट के कगार पर है। आप लोगों को मौका है तो मैं आपको आगे आने वाले समय में इस तरह से गाइड करूंगा कि आप की लाइफ में UGC NET को पास करने के बाद कौन-कौन से रास्ते खुल जाएंगे। ना केवल आप केवल प्रोफेसर बन सकते हो, इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे रास्ते हैं जो आप लोगों को नहीं पता, वो हमको एक्सपीरियंस से आए हैं, उनके माध्यम से आप जीवन में सफल हो सकते हो, एक हायर स्टडीज में जा सकते हो, अपने सम्मानजनक रूप से आप जी सकते हो। दोस्तों अगर आप बैठे हो तो खड़े हो जाइए, अगर सो रहे हो तो जाग जाइए। इस चैनल के माध्यम से खासकर हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्सों के लिए UGC NET के एग्जाम को बहुत ही ज़्यादा आसान करने वाले हैं। साथ ही आप हमारे प्लस कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हो, जिसके माध्यम से सटीक और संपूर्ण जानकारी किसी भी सब्जेक्ट्स की प्राप्त कर सकते हो। दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ये पहला वीडियो है, कारवां अभी हमारा शुरू हुआ है, हमने अभी शुरुआत की है, हम बहुत आगे तक जाने वाले हैं सही दशा और सही सटीक रास्ते पर। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, नया चैनल है हमारा, इसको सब्सक्राइब कीजिए। तब तक आप रुको मत, थको मत, डटो मत, हटो मत। नमस्कार।